हेलो एवरिवन मेरे चैनल हेल्थी लिविंग विद रूबी में आप सब का स्वागत है आज मैं आप सब के साथ वाट आई इट इन अटे वीडियो शेयर करने चा रही हूँ मैं इंटरमेटर फास्टिंग फॉलो करती हूँ और मैं 16 से 8 गंटे का विंडो फॉलो करती हूँ अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर पताना तो मैं 16 गंटे फास्टिंग करती हूँ तो सुपा आठ बजे में उठके सबसे पहले घरम पानी में एक टी स्पून एपल साइडर वीनेगर का एड करके उसे अच्छी से मिक्स करके पी लेती हूँ एपल साइडर वीनेगर के बहुत सारे फाइदे है उसके दो गंटे बाद करीब दस बजे में ग्रींटी लेती हूँ यह हर्बल ग्रींटी है ग्रींटी के भी बहुत सारे फाइदे है फिर में 12 बजे अपना फास्टिंग तोड़ती हूँ और सबसे प खाती हूं और 5-6 पादाम खाती हूं आज फ्रूट में मैंने एक एपल लिया है और 5-6 पादाम लिये हैं और इसे में आराम से बैठ के खाऊंगी क्योंकि मैंने 16 घंटे का फास फॉलो किया था उसके बाद करीबन दो बजे में अपना लूंगी लंच में मैं ओट्स ले रही हूं यह मसाला ओट्स की रेसेपी मैंने कल ही अपने चैनल पर अपलोड की है अगर आपको देखना है तो मैं लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी यह खाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं इसके साथ में चटनी ले रही हूं मैं अपना लंच बहुत आराम से करूंगी उसके तीस मिनिट बाद मैं फिर से ग्रिंटी लें लूँगी खाने के आधे गंटे बाद ग्रिंटी लेना बहुत ही अच्छा है ग्रिंटी आपके शरीर के सारे टॉक्सिंस को दूर करती है और इसके हैल्थ बेने फिल्ट भी बहुत सारे है उसके मनलाब दो घंटे बाद साड़े चार बज़े में अपना मेड इवनिंग स्नेक लूँगी उसमें कोई पी एक फ्रूट लेंकलूगी आज मैं फ्रूट में ओरेंज ले रही हो कईवन साड़े शे बज़े में अपना टीनर लूँगी टीनर में मैं केबेद सूप ले रही हूं इसके ऐसे पीपी मेरे चैनल पे है मैं जितना हो सके जल्दी टिनर लेनी की ट्राइ करती हूं अब मैं अपना लास्ट मिल साड़े साथ बज़े लूँगी मुझे डैजर्ट बहुत पसंद है मेरे स्वीट तूट है तो मुझे मिठा खाना बहुत पसंद है तो मैं सबसे पहले गलास में में लूँगी उसमें मैंने दो गंटे सोक किया हुआ चीया सेड मिलाओंगी इसे खाके बहुत ही टेस्टी लगता है और आपका डिजर्ट का भी क्रेविंग दूर होता है और यह हेल्दी भी होता है मैंने मिल्क भी स्कीम्ड मेंच लिया है उसक यह मेरे विंडो से व्यू है शाम का इसे देखते देखते मैं अपना डिनर लूँगी और आठ बजे मैं अपना फास्टिंग फिर से स्टार्ट करूंगी सुपह के बारा बजे तक और थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो